Hello everyone, welcome to OOkul. OOkul में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने इस full course on Indian economy for UPSC, PCS and SSC exams को आगे बढ़ाते हैं। और आज जैसे कि आप लोगों के सामने ये जो वीडियो है ये एक नए टाइम पे आया है, जो मैंने आपको बताया था रात के आठ बजे, ठीक है। और अब से ये जो वीडियो है, इस सीरीज़ के जितने भी वीडियोज़ होंगे Indian economy के, ये आपको इसी टाइम पर मिला करेंगे रात में आठ बजे, ठीक है। तो जैसे कि हमने पिछले पार्ट से स्टार्ट किया था, हमने Chapter 2 को स्टार्ट किया है, दैट इज़ Indian economy 1950 से लेकर 1990 तक, और आज उसी में हम पार्ट टू में बात करेंगे, ठीक है। पहले पार्ट में हमने थोड़ा सा ये देखा कि जब 1950 में बेसिकली प्लानिंग की बात की जा रही थी, ठीक है, कि प्लानिंग कमीशन वगैरह बना, पंचवर्षीय योजना की बातें की जा रही थी, उससे पहले जब देश आज़ाद हुआ था तो देश के सामने ये एक चुनौती थी, ये एक चैलेंज था कि किस तरीके की इकोनॉमी जो है उसको अडॉप्ट किया जाए, क्या वो कैपिटलिस्ट हो, क्या वो सोशलिस्टिक हो, या फिर वो मिक्स्ड हो। तो इंडिया ने बेसिकली, जो इंडियन के लीडर्स थे उन्होंने बेसिकली ये डिसाइड किया कि यहाँ पर रहेगा सोशलिस्ट पार्ट ज़्यादा रहेगा, लेकिन जिसमें जो प्राइवेट सेक्टर है उसका भी रोल रहेगा, ठीक है। प्लानिंग क्या है वो हमने समझा, बाकी डिफरेंट टाइप्स ऑफ इकोनॉमीज जो है वो हमने समझा। फाइव ईयर प्लान्स तक हम लोग समझ चुके थे कि फाइव ईयर प्लान्स जो है वो यहाँ पर बनने शुरू हुए जब 1950 में प्लानिंग कमीशन बना या योजना आयोग बना, ठीक है। आज उसके आगे का पार्ट हम कंटिन्यू करेंगे, जहां पर हम देखेंगे कि पंचवर्षीय योजना या जो फाइव ईयर प्लान्स है उसके गोल्स क्या थे, उसके लक्ष्य क्या थे, ठीक है। तो चलिए वहां पर बढ़ने से पहले आप लोगों से फिर से एक बार रिक्वेस्ट, जो लोग कोर्सेज को रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं, जिनको कोर्स पसंद आ रहा है, प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लोगों तक इस बात को पहुंचाएं कि यहाँ पर एक इस तरीके का जो कोर्स है, full course for Indian economy UPSC, PCS, SSC exams के लिए चल रहा है, और अभी के लिए ये पूरा का पूरा कोर्स जो है वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। थोड़े समय के बाद आप लोगों को इस कोर्स से संबंधित जो नोट्स हैं, जो क्विजेज हैं, वो भी मिलने स्टार्ट हो जाएंगे, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा आप लोगों का हमें सहयोग की ज़रूरत है। तो थोड़ा सा प्लीज़ अपने एंड से कंट्रीब्यूशन वगैरह आप लोग अगर हो सकता है तो ज़रूर कीजिए, ठीक है। कोशिश कीजिए थोड़ा सा कंट्रीब्यूट वगैरह करने की हमारे इस मिशन में, तो फिर उससे क्या होगा कि जो चीज़ें हैं आप लोगों को और भी ज़्यादा जो है वो मिलने लगेंगी, नोट्स, क्विजेज वगैरह जो है वो सब कुछ मिलने लगेगा, ठीक है। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे ही मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें, सो that कि वीडियोस के नोटिफिकेशंस वगैरह जो वो है वो मिस ना हो। और जिनको कोई क्वेरी है, कोई डाउट है, कोई फीडबैक देना चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर करें। और बाकी सभी लोग, जितने भी लोग वीडियोस देख रहे हैं, प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें, अपनी प्रेजेंस जो है वो यहाँ पर ज़रूर दिखाएं, क्योंकि हम लोग एक क्लासरूम तरीके से जिसमें पढ़ाई होती है ऑफलाइन मोड में, उस तरीके का एक माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं आपके और हमारे बीच में, ताकि हम लोगों को पता लगे कि हमारे जो रेगुलर व्यूअर्स हैं वो कौन-कौन है। ठीक है, कुछ-कुछ के नाम हमें पता है, वो हम लोग नोट डाउन कर रहे हैं। उससे क्या होगा कि उन लोगों को कुछ एडिशनल बेनिफिट्स जो है वो मिलेंगे। जो हमारे रेगुलर व्यूअर्स होंगे, जो हमारे चीज़ों को, हमारे कंटेंट को रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं, उनको आने वाले समय में कुछ ना कुछ एडिशनल बेनिफिट्स जो है वो ज़रूर मिलेंगे। वो क्या होंगे वो आने वाले समय में आप लोगों को बता दिया जाएगा। ठीक है, तो फिलहाल जो लोग भी वीडियोस देखते हैं, प्लीज़ आपको पसंद आता है तो भी बताइए, पसंद नहीं आता है, कुछ इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है तो वो भी हमें ज़रूर बताइए, लेकिन प्लीज़ थोड़ा सा अपना फीडबैक जो है वो ज़रूर दीजिए। ठीक है, चलिए तो आज का पार्ट स्टार्ट करते हैं, चलते हैं बुक की तरफ। देखिए आज हमें बात करनी है the goals of the five year plans, कि पंचवर्षीय योजना जो थी उसके गोल्स क्या थे या उसके लक्ष्य क्या थे। ठीक है, the plan should have some clearly specified goals. जो प्लान है, जो योजना है, उसमें कुछ स्पेसिफाइड गोल्स जो है वो होने चाहिए। The goals of the five year plans क्या क्या थे, देखिए ये चार गोल्स हैं। एक है ग्रोथ, दूसरा है मॉडर्नाइजेशन, तीसरा है सेल्फ रिलायंस और चौथा है इक्विटी। ठीक है, this does not mean that all the plans have given equal importance to all these goals. ये हमने पिछली बार भी पढ़ा था कि हर प्लान में, ठीक है, हर योजना में जितने भी सारे ये गोल्स हैं या लक्ष्य हैं, इनको समान रूप से महत्व नहीं दिया जा सकता। ठीक है, ये हमने पढ़ा था कि जैसे हमने पढ़ा था कि अगर मॉडर्न टेक्नोलॉजी का यूज करेंगे तो उससे क्या होगा, अगर अगर वो लेबर को रिप्लेस करती है तो एम्प्लॉयमेंट को वो कम कर देगी। ठीक है, ये हमने एग्जाम्पल जो है पिछले पार्ट में डिस्कस किया था। Due to limited resources, a choice has to be made in each plan about which of the goals is to be given primary importance. ठीक है, क्योंकि जो हमारे रिसोर्सेज हैं वो लिमिटेड है, ठीक है, जो संसाधन है वो पर्याप्त है, मतलब आप कह सकते हैं कि एक तरीके से सीमित है, सीमित है। तो इसलिए क्या करना पड़ता है कि हर प्लान में, हर योजना में किस गोल को प्राइम, प्राइमरी इंपॉर्टेंस देनी है या प्राथमिकता देनी है वो डिसाइड करना पड़ता है। ठीक है, nevertheless the planners have to ensure that as far as possible the policies of the plans do not contradict these four goals. जैसे कंट्रडिक्शन की बात या कंफ्लिक्ट की बात हमने बताई थी आपको, वही जो मैं एग्जांपल अभी बात कर रहा था कि मॉडर्न टेक्नोलॉजी का अगर यूज़ करेंगे, मॉडर्न मशीनरी का अगर यूज़ करेंगे तो उससे क्या है कि लेबर फोर्स का इन्वॉल्वमेंट जो है वो कम होगा और उससे एम्प्लॉयमेंट जो है वो कम होगा और अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो बढ़ेगा। तो इस तरीके के जो कंट्रडिक्शंस हैं या जो कन्फ्लिक्ट है वो भी ना हो, उनका भी जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनको ध्यान रखना पड़ता है। ठीक है, let us now learn about these goals of planning in some detail. अब थोड़ा सा इसको डिटेल में पढ़ते हैं, एक एक प्लान को, एक एक गोल को। ठीक है, देखिए सबसे पहला जो है that is your growth. Growth का मतलब क्या है? विकास।
ठीक है, हिंदी में अगर इसकी बात करें तो विकास, ठीक है। It refers to increase in the country's capacity to produce the output of goods and services within the country. ये क्या है कि देश की जो क्षमता है, जो कैपेसिटी है, उसको बढ़ाना है, उसको इंक्रीज करना है। किस चीज की क्षमता? जो आउटपुट ऑफ गुड्स है और जो सर्विसेज है, यानी कि गुड्स एंड सर्विसेज बनाने की जो क्षमता है उसको बढ़ाना, उसी को बोला जाएगा विकास या फिर ग्रोथ, ठीक है। It implies either a larger stock of productive capital or a larger size of supporting services like transport and banking or an increase in the efficiency of productive capital and services. या तो क्या होना चाहिए कि जो प्रोडक्टिव कैपिटल है, प्रोडक्टिव कैपिटल का मतलब होता है उत्पादक पूंजी, ठीक है, या तो ये बड़ा हो, बड़ी हो। बड़ी होने का मतलब क्या है कि इसका मतलब एक तरीके से आप कह सकते हैं फिजिकल कैपिटल जो है, यानी कि जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है और जो लेबर पावर है वो या तो बढ़नी चाहिए, या फिर जो सपोर्टिंग सर्विसेज है जैसे कि ट्रांसपोर्टेशन एक सपोर्टिंग सर्विस है, बैंकिंग एक सपोर्टिंग सर्विस है, ये बढ़नी चाहिए, या फिर जो आपकी प्रोडक्टिव कैपिटल है, जो मैंने आपको ऊपर बताया फिजिकल कैपिटल कह सकते हैं या इसको उत्पादक पूंजी भी कहा जाता है, इसकी जो एफिशिएंसी है वो बढ़नी चाहिए, इसकी और सर्विसेज की दोनों की। अगर इनमें से कुछ भी हो रहा है तो हम कहेंगे क्या हो रहा है, विकास हो रहा है या ग्रोथ हो रही है, ठीक है। A good indicator of economic growth in the language of economics is steady increase in the gross domestic product. यानी कि आप कह सकते हैं कि इकोनॉमिक ग्रोथ या आर्थिक विकास का जो एक इंडिकेटर है कि हमें कैसे पता लगेगा कि इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है या नहीं हो रही है, तो उसके लिए एक इकोनॉमिक इंडिकेटर है, that is your GDP, gross domestic product, या इसको बोला जाता है सकल घरेलू उत्पाद, ठीक है। अगर जीडीपी बढ़ रही है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट या सकल घरेलू उत्पाद बढ़ रहा है, तो ये एक अच्छा इंडिकेटर है जो हमें ये बताएगा कि देश में इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है या फिर आर्थिक विकास हो रहा है। अब जीडीपी होता क्या है, देखिए, the GDP is the market value of all the goods and services produced in the country during a year. फिलहाल आप इतना ही समझ के चलिए, बाकी हम इसको बाद में डिटेल में पढ़ेंगे कि ये उन गुड्स एंड सर्विसेज की मार्केट वैल्यू है जो देश के अंदर बन रहे हैं ड्यूरिंग द ईयर, किसी एक साल के दौरान जो देश के अंदर बन रहे हैं, ये आपको ध्यान रखना है, विद इन अ कंट्री, ठीक है। इन द कंट्री का मतलब यहां पर ध्यान रखेंगे विद इन द कंट्री, यानी कि कंट्री के बाउंड्री के अंदर, ठीक। You can think GDP as a cake and growth as increase in the size of the cake. अगर केक का साइज बड़ा होगा तो ज्यादा लोग उसको एंजॉय कर सकते हैं, ठीक है। सिमिलरली आप जीडीपी समझ सकते हैं। It is necessary to produce more goods and services if the people of India are to enjoy a more rich and varied life, ठीक है।
यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा गुड्स एंड सर्विसेज को बनाना पड़ेगा, प्रोड्यूस करना पड़ेगा, अगर ये चाहते हैं कि जो भारत के लोग हैं, जो पीपल ऑफ इंडिया है, वो उनकी जो लाइफ है वो ज़्यादा रिच हो। रिच होने का मतलब है समृद्ध हो और वेरीड हो, विविध हो, ठीक है, यानी कि उसमें क्या हो, विविधताएं हो, वेरिएशंस हो। तो उसके लिए क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस करना पड़ेगा, यानी कि आप कह सकते हैं कि जो जीडीपी है वो ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। The GDP of a country is derived from different sectors of the economy. जो डिफरेंट सेक्टर्स हैं, जो डिफरेंट क्षेत्र हैं, उनसे आती है, जैसे कि एग्रीकल्चर सेक्टर है, इंडस्ट्रियल सेक्टर है और सर्विस सेक्टर है। और जो हर सेक्टर का योगदान है, the contribution made by each of these sectors make a structural composition of the economy. वो कम, वो एक देश की इकोनॉमी की या अर्थव्यवस्था की क्या होती है, स्ट्रक्चरल कंपोजिशन, यानी कि कह सकते हैं संराच-, संरचनात्मक संरचना या संरचनात्मक रचना, ठीक है। In some countries growth in agriculture contributes more to the GDP growth, यानी किसी देश में ऐसा होता है कि जो एग्रीकल्चर है, जो कृषि है, वो जीडीपी ग्रोथ में ज्यादा योगदान करती है, लेकिन कुछ कंट्रीज में ऐसा होता है कि जो सर्विस सेक्टर है वो ज्यादा इस जीडीपी ग्रोथ में योगदान करती है, ठीक है। आइए थोड़ा सा ऊपर बॉक्स में चलते हैं, सर्विस सेक्टर के बारे में कुछ दिया गया है, थोड़ा सा इसको पढ़ते हैं। देखिए, एज अ कंट्री डेवलप्स, जब जैसे कोई देश जो है वो विकास करता है, वो डेवलप करता है, तो इट अंडरगोज स्ट्रक्चरल चेंज। जैसे इंडिया के क्षेत्र अगर केस में हम बात करते हैं तो the structural change is peculiar. Usually with development the share of agriculture declines and the share of industry becomes dominant. ऐसा होता है और देशों के केस में ऐसा होता है कि जब डेवलपमेंट होता है, जब विकास होता है, तो एग्रीकल्चर का जो शेयर है वो कम होता है और इंडस्ट्री का शेयर जो है वो बढ़ता है। At higher level of development the service sector contributes more to the GDP than the other two sectors, ठीक है। यानी कि जब आपका विकास ज्यादा होता है, मतलब हायर लेवल ऑफ डेवलपमेंट होता है, तो जो सर्विस सेक्टर है वो जीडीपी में ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है then the other two sectors, ठीक है। अदर टू सेक्टर्स मतलब एग्रीकल्चर एंड मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर। लेकिन इंडिया की अगर हम बात करें तो जीडीपी में जो शेयर है वो 50% से ज्यादा किसका था, एग्रीकल्चर का, ठीक है। और ये एक्सपेक्ट भी किया जा सकता है क्योंकि इंडिया आपको पता है कि कृषि प्रधान देश रहा है, एग्रेरियन इकोनॉमी रहा है पहले से ही, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करते हैं 1990 में, ये तो बेसिकली बात तब थी जब देश आजाद हुआ था 1947-1950 के आसपास, ठीक है। लेकिन 1990 की अगर हम बात कर रहे हैं तो सर्विस सेक्टर का जो रोल है, जो शेयर है वो इतना था 40.59%, more than the share of agriculture और इंडस्ट्री, ठीक है, like we find in the developed nation, जैसे कि विकसित देशों में होता है ऐसा था। ये हुआ क्यों? This phenomena of Growing share of service sector was accelerated in the post 1991 period. ये बेसिकली जो था वो बाद में क्या हुआ कि जब 1991 के बाद कुछ और रिफॉर्म्स लाए गए, अभी हम आगे जाके रिफॉर्म्स पढ़ेंगे, एलपीजी रिफॉर्म्स, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, तो उसके बाद बेसिकली जो चीजें हैं, ये जो आपका सर्विस सेक्टर की जो शेयर है, मतलब शेयर में जो इसका योगदान है जो बढ़ गया था, ग्रोइंग शेयर जो है वो इसकी वजह से और भी ज्यादा हुआ, ठीक है। ये अभी हम आगे जाके अगले चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। फिलहाल आप यहां तक की चीजें समझ गए होंगे। अब हम अगला गोल देखते हैं फाइव ईयर प्लान्स का, वो है मॉडर्नाइजेशन। मॉडर्नाइजेशन का मतलब होता है आधुनिकीकरण, ठीक है। To increase the production of goods and services the producers have to adopt new technology, ठीक है। सीधी सी बात है कि अगर प्रोडक्शन को बढ़ाना है, चाहे वो गुड्स का प्रोडक्शन हो चाहे वो सर्विसेज का प्रोडक्शन हो, अगर इसको बढ़ाना है तो जो प्रोड्यूसर्स हैं, जो निर्माता हैं, उनको क्या करना पड़ेगा, नई टेक्नोलॉजी का यूज जो है वो करना पड़ेगा। जैसे कि a farmer can increase the output on the farm by using a new seed varieties, ठीक है। जो नई सीड की वैरायटी है उनका यूज करना पड़ेगा instead of the old ones. Similarly अगर हम बात करें, एक factory can increase output by using a new type of machines, तो नई टाइप की मशीन का अगर वो यूज करेंगे तो उससे क्या होगा कि जो आउटपुट है वो बढ़ेगा। The adoption of new technology is called modernization, ठीक है। जो नई तकनीक का यूज करना है उसका अडॉप्शन है, उसी को बोला जाता है मॉडर्नाइजेशन या फिर आधुनिकीकरण, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। However, modernization does not refer only to the use of new technology, but also to changes in the social outlook, such as the recognition that women should have same rights as men. यानी कि यहां पर यह बोला गया है कि जो आधुनिकीकरण है वो सिर्फ इस चीज से पता नहीं चलता है कि हम कौन सी नई टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन अगर हमारे सोशल आउटलुक में या हम कहें कि हमारे सामाजिक दृष्टिकोण में अगर परिवर्तन आ रहा है, अगर चेंज आ रहा है, तो वो भी एक तरीके से हमारे आधुनिकीकरण होने का या फिर मॉडर्नाइजेशन होने का एक संकेत है, एक इंडिकेटर है। जैसे कि सोशल आउटलुक में चेंज होने का मतलब क्या है, जैसे कि अगर ये रिकॉग्नाइज किया जाने लगे कि जो विमेन्स हैं, जो महिलाएं हैं, उनको पुरुषों के बराबर ही अधिकार मिलने चाहिए, should have the same rights as the men, ठीक है। ट्रेडिशनल सोसाइटी में क्या होता था कि womens are suppose to remain at home while the men work, यानी कि उसमें यह माना जाता था कि जो महिलाएं हैं वो घर में रहें, वो घर के काम करें और बाकी जो पुरुष हैं वो बाहर जाके और काम करेंगे, ठीक है। लेकिन मॉडर्न सोसाइटी में क्या है कि इन चीज़ों में थोड़ा सा चेंज हो रहा है और जो विमेन का टैलेंट है, जो महिलाओं का टैलेंट है, उसको यूज किया जा रहा है इन द वर्क प्लेसेस, जैसे कि बैंक में, फैक्ट्रीज में, स्कूल्स एक्सेट्रा में, ठीक है। And such a society in most occasions is also prosperous. तो इस तरीके की जो सोसाइटी है वो क्या है, कैसी होगी, प्रॉस्पेरस होगी या फिर समृद्ध सोसाइटी होगी। यानी कि सिर्फ मॉडर्नाइजेशन का मतलब ये नहीं है कि नई टेक्नोलॉजी का यूज करना, लेकिन अगर हमारे सामाजिक दृष्टिकोण में भी अगर बदलाव आता है, परिवर्तन आता है, और अगर हम इस तरीके की बातों को भी अमल में लाते हैं कि महिलाओं और पुरुष में कोई भेदभाव नहीं है, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, दोनों के बीच में एक तरीके से आप कह सकते हैं कि समान अधिकार दोनों को मिले हुए हैं, तो वो भी एक अच्छे समृद्ध समाज का एक क्या कह सकते हैं कि एक आईना है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अगला जो गोल है that is your self reliance. ये वर्ड आजकल वैसे भी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, जब से अभी हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने बोला था आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए, तो वही ये चीज़ है। सेल्फ रिलायंस का मतलब है आत्मनिर्भर। तो यानी कि आप एक बात समझ सकते हैं कि जो मोदी जी जोर दे रहे थे सेल्फ रिलायंस के ऊपर या आत्मनिर्भर भारत बनाने के ऊपर, वो कोई नई बात नहीं है। ठीक है, ये हमारे जो पंचवर्षीय योजना है, जो फाइव ईयर प्लान है, उसका एक गोल जो है वो रह चुका है। तो अगर अब आपसे कोई इस बारे में अगर डिस्कस करे तो आप लोग उनको उनके साथ एक तरीके से कह सकते हैं कि इस विषय पर डिबेट कर सकते हैं कि आपको पता है कि सेल्फ रिलायंस जो है वो कोई एक नया कंसेप्ट नहीं है, वो फाइव ईयर प्लान्स में भी उसके बारे में बात की गई है और ये फाइव ईयर प्लान्स का एक मेजर गोल था, एक मेजर लक्ष्य था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं इसमें क्या लिखा गया है। A nation can promote economic growth and modernization by using its own resources or by using resources imported from other nations. ठीक है, कोई नेशन जो है, ये कोई भी देश जो है वो इकोनॉमिक ग्रोथ को यानी कि आर्थिक विकास को और आधुनिकीकरण को कैसे प्रमोट कर सकता है, कैसे बढ़ावा दे सकता है, जब वो अपने रिसोर्सेज का या तो यूज करे या फिर वो उन रिसोर्सेज का या उन संसाधनों का यूज करे जो वो किसी दूसरे देश से क्या कर रहा है, इंपोर्ट कर रहा है या आयात कर रहा है। ठीक है, अब जो पहले सात पंचवर्षीय प्लान्स थे, ठीक है, जो फर्स्ट फाइव जो फर्स्ट सेवन फाइव इयर्स प्लान थे, उन्होंने क्या करा है, उन्होंने इंपॉर्टेंस दी है किसको, सेल्फ रिलायंस को, which means avoiding imports to those goods which could be produced in India itself. ये वही बात कही गई है, जैसे आप इसको अगर किसी ने अभी मोदी जी की बात सुनी हो, प्रधानमंत्री जी की, तो उन्होंने भी बिल्कुल यही बात की थी कि हमें क्या करना है कि अपने से जितना भी सामान हो सकता है वो खुद बनाना है। ठीक है, उन्होंने तो एक बात और भी कही थी कि खुद बनाना भी है और अगर हम जितना बना सकते हैं उसको और देशों को देना भी है। यहां पर बात की गई है कि हम इंपोर्ट पे जो है वो डिपेंडेंस अपनी कम कर दें, ठीक है, और जितना सामान हो सकता है वो हम खुद अपने देश में बनाना चालू कर दें। तो this policy was considered a necessity in order to reduce our dependence on foreign countries, especially for food. ये सही बात बोली गई है कि हम लोग जो है अपनी जो डिपेंडेंस है, जो अपनी निर्भरता है वो फॉरेन कंट्रीज पर जो है वो कम कर दें, और खासकर किसके लिए, फूड के लिए, यानी कि खाद्य पदार्थ के लिए। ठीक है, it is understandable that people who were recently freed from foreign domination should give importance to self reliance. यानी कि अभी अभी क्या था कि हम लोग इससे पहले, यानी कि 1950 से पहले की जो बात की जा रही है कि अभी हम क्या थे, हम ब्रिटिशर्स के गुलाम थे या उनके अंडर में थे। तो अब जब हम उनसे आज़ाद हो गए हैं तो हमें इस तरफ को ध्यान देना चाहिए कि हम आत्मनिर्भर बनने की तरफ को आगे बढ़े। ठीक है, Further, it was feared that dependence on imported food supplies, foreign technology and foreign capital may make India's sovereignty vulnerable to foreign interference in our policies. तो ये भी एक कहीं ना कहीं डर था कि अगर हम इंपोर्टेड फूड सप्लाईज, यानी कि जो हमारे निर्यात, सॉरी आयात किए हुए जो फूड प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, उनके ऊपर अगर हम निर्भर रहते हैं या फिर हम फॉरेन टेक्नोलॉजी के ऊपर निर्भर रहते हैं या फॉरेन कैपिटल के ऊपर निर्भर रहते हैं, तो जो हमारे देश की सॉवरेनिटी है, यानी कि जो संप्रभुता है, वो भी कहीं ना कहीं इस वजह से खतरे में पड़ सकती है कि जो हमारी पॉलिसीज है, जो हमारी नीतियां हैं, उनमें क्या हो रहा है, फॉरेन इंटरफेरेंस हो रहा है, या आप कह सकते हैं कि विदेशी दखल हो रहा है। तो इसकी वजह से भी इन चीजों से दूर रहने की बात की गई थी और आत्मनिर्भर बनने की तरफ को कदम बढ़ाए जाने की बात यहां पर कही गई थी। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं इक्विटी। इक्विटी का मतलब क्या है? देखिए सबसे पहले दिया गया है कि now growth, modernisation and self reliance by themselves may not improve the kind of life which people are living. ठीक है, विकास भी हो रहा है, आधुनिकीकरण मॉडर्नाइजेशन भी हो रहा है, आत्मनिर्भर भी देश बन रहा है, लेकिन इन सब चीजों के बावजूद जिस तरीके की लाइफ जो है वो लोग यहां पर जी रहे हैं उसमें इंप्रूव आए, उसमें सुधार हो, ये जरूरी नहीं है। ठीक है, ये हम कैसे सुनिश्चित करेंगे कि इन सब चीजों का फायदा जो है वो डायरेक्ट देश के लोगों को मिल रहा है या उनकी जिंदगी में सुधार हो रहा है? उसके लिए देखिए क्या है, a country can have high growth, the most modern technology developed in the country itself and also have most of its people living in poverty. ऐसा हो सकता है, ठीक है, कि देश के पास क्या है कि जो उसका विकास है, जो हाई ग्रोथ है, यानी कि विकास हाई है, ज्यादा है, मोस्ट मॉडर्न टेक्नोलॉजी उसके पास हो सकती है, यानी कि उसके पास सबसे ज्यादा आधुनिक तकनीक हो सकती है और वो भी ऐसी जो अपने खुद के देश में बनी हो, यानी कि सेल्फ रिलायंस वाली, आत्मनिर्भर वाली। ठीक है, और तब भी ऐसा हो सकता है कि जो लोग हैं वो गरीब हो, देश में लोग जो है वो पावर्टी में रह रहे हो। तो इसके लिए क्या है कि it is important to ensure that the benefits of economic prosperity reach the poor sections as well instead of being enjoyed only by the rich. यानी कि ये जरूरी है कि जो भी इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी है उसके जो भी फायदे हैं, जो बेनिफिट्स हैं, वो पुअर सेक्शंस तक, गरीबों तक पहुंचे। ऐसा ना हो कि जो फायदे हैं वो सिर्फ कुछ लोगों के बीच में रहे, सिर्फ अमीरों तक ही उसकी पहुंच रह सके, लेकिन ये जो जितने भी फायदे हैं जो हमारे ग्रोथ बढ़ने की वजह से, मॉडर्नाइजेशन की वजह से या फिर सेल्फ रिलायंट बनने की वजह से जो बढ़ रहे हैं, उनका जो फायदा है वो देश के हर तबके तक पहुंचे और स्पेशली जो पुअर सेक्शंस हैं, जो गरीब हैं, उन तक ये जरूर पहुंचे। ठीक है, तो so in addition to growth, modernisation and self reliance, equity is also important. Equity का मतलब होता है कि उन तक चीजों को पहुंचना, उस सेक्शन ऑफ सोसाइटी या उस तबके तक चीजों का पहुंचना जिसकी उनको सबसे ज्यादा जरूरत है। ठीक है, every Indian should be able to meet his और हर basic needs जैसे कि food, a decent house, education and health care and inequality in the distribution of wealth should be reduced. ठीक है, तो सब लोगों को क्या होना चाहिए कि जो उनकी बेसिक ज़रूरतें हैं, जो मूलभूत सुविधाएं हैं उनके पास होनी चाहिए, जैसे कि फूड, ठीक है, खाना उनके पास होना चाहिए, एक रहने के लिए प्रॉपर मकान होना चाहिए, डिसेंट हाउस होना चाहिए, शिक्षा उनके पास होनी चाहिए, और जो स्वास्थ्य संबंधी सेवाएं हैं जैसे कि हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ है वो उनके पास होनी चाहिए, और जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ में जो इनइक्वालिटी है, ठीक है, जो असमानताएं हैं वो थोड़ा सा क्या होनी चाहिए, कम होनी चाहिए। ठीक है, अब जो अगला पार्ट इसमें हम देखेंगे वो एक एक करके ये जो फाइव ईयर प्लान्स है इसमें किस तरीके से जो अलग अलग सेक्टर है, जैसे कि एग्रीकल्चर सेक्टर है, इंडस्ट्रियल सेक्टर है, ट्रेड सेक्टर है, उनमें किस तरीके से इनका जो है रोल है, ठीक है, क्या क्या वहां पर इनमें किस तरीके से फोकस किया गया है इन सेक्टर में, वो हम समझेंगे। ठीक है, फिलहाल इस पार्ट को हम इतना ही रखते हैं। मैं आपको बस एक चीज ये दिखाता हूं कि एक वर्ड जो हमने यहां पर पढ़ा दैट इज इक्विटी और इक्वालिटी, इन दोनों में क्या अंतर है। ठीक है, ये फिगर के माध्यम से मैं आपको समझाता हूं। बाकी इस चैप्टर को अभी हम यहीं पर रखते हैं। इसका जो आगे पार्ट है, एग्रीकल्चर में किस तरीके से बात की गई है इन दी फाइव ईयर प्लान्स, किस तरीके से एग्रीकल्चर सेक्टर में फोकस किया गया है, वो हम अगले पार्ट में लेंगे। ठीक है, चलिए देखिए, तो ये मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि इक्वालिटी और इक्विटी में क्या अंतर है। ठीक है, यहां पर देखिए तीन बच्चे दिखाए गए हैं, एक तरीके से आप कह सकते हैं ये सबसे बड़ा है, ये उससे छोटी है और ये सबसे छोटा है। इक्वालिटी का मतलब है कि तीनों को ये ये एक तरीके से आप मान सकते हैं रिसोर्सेज है। ठीक है, ये तीनों रिसोर्सेज जो है तीनों में समान रूप से बटे हुए हैं, दिस इज इक्वालिटी. लेकिन इससे नुकसान क्या हो रहा है, देखिए बच्चा जो है यहाँ पर कुछ मैच वगैरह चल रहा है तो बीच में एक दीवार है, तो इन्होंने इस तरीके के बॉक्स का यूज किया है ताकि ये लोग क्या है थोड़ा सा ऊंची हाइट पे आके मैच को देख सके। लेकिन अब ये बच्चा जो है देखिए सबसे छोटा है और ये अभी भी इक्वालिटी इसको है, यानी कि रिसोर्सेज जो है वो तीनों में समान रूप से बटे हुए हैं, लेकिन ये बच्चा जो है मैच अभी भी नहीं देख पा रहा है, यानी कि जो पर्पस है वो अभी भी हल नहीं हो रहा है। ठीक है, अगर हम इसके कॉन्ट्रास्ट में बात करें, अगर इक्विटी का हम यूज करें, यानी कि जो इस जो ये बड़ा वाला बच्चा है इसके लिए बेसिकली क्या है कि इस बॉक्स की जरूरत है नहीं क्योंकि इसकी हाइट ज्यादा है, तो इससे अगर ये बॉक्स हटा के अगर हम इस बच्चे के पास दे दें तो क्या होगा कि अब देखिए, अब आप देखिए क्या हो रहा है कि तीनों की जो जरूरत है वो तीनों की पूरी हो रही है, अब तीनों जो है वो मैच आराम से देख पा रहे हैं। तो ये है जो बड़ा बढ़िया एग्जाम्पल है। आपने वैसे ये फिगर जो है बहुत कॉमन फिगर है इस तरीके का, ये आपने पहले देखा भी होगा, लेकिन इसका मतलब समझना बड़ा जरूरी है कि इसका मतलब क्या है। ठीक है, और इसको आप मतलब रियल लाइफ सिचुएशन में या रियल लाइफ सिनेरियो में आप इक्विटी और इक्वालिटी को कैसे समझेंगे, उसके लिए जो चित्र है, जो डायग्राम है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, इसमें समझाने के लिए ऐसा कुछ है नहीं, बस समझना यही है कि इक्वालिटी का मतलब है कि अगर रिसोर्सेज को बराबर बांटा जा रहा है हर सेक्शन ऑफ द सोसाइटी में तो वो है इक्वालिटी। लेकिन इक्विटी का मतलब है कि उनको ज़्यादा दिया जा रहा है जिनको इसकी ज़रूरत ज़्यादा है। ठीक है, और जिनको ज़रूरत कम है उनको ये चीज़ें जो है वो कम मिल रही है, दिस इज इक्विटी. ठीक है, चलिए, तो आई होप आपको ये पार्ट पसंद आया होगा। अगर आया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कमेंट करना जो है वो नहीं भूलना है, ठीक है। सभी लोगों को कमेंट करना है, जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं, जिनको कोई क्वेरी है, कोई डाउट है, कोई फीडबैक देना चाहते हैं तो वो ज़रूर करेंगे, और बाकी लोग जो है वो अपनी प्रेजेंस दिखाने के लिए यहाँ पर ज़रूर कमेंट करेंगे, ठीक है। अभी तक मैं इसको पिछले एक दो पार्ट से बोलता आ रहा हूँ, लेकिन ज़्यादातर आप लोग उसको फॉलो नहीं कर रहे हैं। प्लीज़ इस बात को मानिए, थोड़ा सा कमेंट कीजिए, हाय हेलो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा अपनी प्रेजेंस जो है वो आप यहाँ पर दिखाइए, ठीक है। अगर कुछ नहीं होता है तो प्रेजेंट बोल सकते हैं, हाय बोल सकते हैं, हेलो बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं, good afternoon, good evening, good night, good morning, जब भी आप वीडियो देख रहे हैं तब आप बता सकते हैं। बस थोड़ा सा अपनी प्रेजेंस जो है वो यहाँ पर हमें ज़रूर दिखाइए। बाकी जिसको कोई कुछ चीज़ पूछनी है, कुछ कमेंट है, कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कोई फीडबैक देना चाहता है, कुछ अच्छा दिख रहा है, कुछ बुरा दिख रहा है, उसके लिए तो ज़रूर बताइए, ठीक है। बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए हमारा Facebook page, Twitter page, Telegram channel का यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आप हमसे कोई और बात शेयर करना चाहते हैं, कुछ चीज़ बताना चाहते हैं या कुछ पूछना चाहते हैं, तो उसके लिए हमारी ईमेल आईडी जो है वो भी आप लोगों के लिए है, that is OOkul dot C O at the rate Gmail dot com, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले पार्ट में। टाइमिंग का ध्यान रखिएगा, रात के आठ बजे ही रोज अब वीडियो आएगा, जैसे कि आज आया था, कल से भी टाइमिंग जो है वो सेम रहेगी और वीडियो आपसे रेगुलरली आएगा, ठीक है। चलिए, और जो दूसरा कोर्स चल रहा है हमारा इकोनॉमिक पॉलिटी का, जो पॉलिटी का कोर्स चल रहा है वो दिन में दो बजे आएगा और वो भी डेली, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.